श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव, जय महाकाल। मैं Pratibha sharma एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, आप सबको पता है कि पूज्य गुरु जी की कथा को सुनकर छोटे-छोटे उपाय जो है इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबके लिए लेकर आती हूँ। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि वीडियो की जानकारी आप सबके लिए लाभदायक होती होगी। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब सभी को करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, आप देखेंगे कि हमेशा की तरह ये वीडियो भी बहुत ही खास होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें अंत तक।
सो दोस्तों, आप सबको पता है कि आज है चतुर्थी का बहुत ही पावन सा दिन। जी हाँ दोस्तों, श्रावण मास की चतुर्थी बहुत ही अच्छा आज का दिन है। और चतुर्थी के दिन जैसे कि आप सबको पता है कि भगवान गणेश की पूजा आराधना की जाती है, तो आज के दिन दोस्तों आप सबको जलाना है एक गोल बत्ती का दीपक। हाँ दोस्तों, भगवान गणेश के समीप आपको एक गोल बत्ती का दीपक जलाना है। आटे का दीपक लेना है दोस्तों, कोई भी मिट्टी का दीपक नहीं लेगा। नॉर्मली आपके घर में जो आटा होता है उससे एक छोटा सा दीपक बना लीजिएगा। गोल बत्ती का दीपक यहाँ पर हम शुद्ध घी का जो है वो भगवान गणेश के समीप जलाएँगे। बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही सरल, आसान सा उपाय मैं आप सबके साथ इसमें शेयर करने वाली दोस्तों। ना आपको इसे मंदिर लेकर जाना है, आपको करना है ये उपाय सिर्फ और सिर्फ अपने घर के मंदिर में, जहाँ पर आपके पास गणेश जी की प्रतिमा हो, मूर्ति हो, जो भी आपके घर में गणेश जी की मूर्ति है उसके समीप ही आपको यह उपाय करना है दोस्तों। बस आपको तैयार करना है एक आटे का दीपक। अगर आपके घर में किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी, तो यकीन माने दोस्तों कि स्वयं माँ पार्वती आपके घर की रक्षा करेंगी, आपकी सारी परेशानियाँ दूर करेंगी माता पार्वती, क्योंकि भगवान गणेश उनके प्रिय पुत्र हैं और जब हम उनकी आराधना करते हैं तो वो तो माँ है, माँ सारी मनोकामनाएँ आपकी पूर्ण करेंगी दोस्तों। तो आपको जलाना है एक गोल बत्ती का दीपक और आटे का गोल दीपक तैयार कर लीजिएगा। घी की बत्ती रखकर इस दीपक को आपको अपने घर के मंदिर में शाम के समय जलाना है दोस्तों। शाम में आप इस दीपक को प्रज्वलित करेंगे, भगवान गणेश के समीप समर्पित करना है। और उससे पहले क्या करना है, उससे पहले आपको लेनी है गेहूं के कुछ दाने। हाँ दोस्तों, गेहूं के कुछ दाने आपको सर्वप्रथम लेने हैं और उन गेहूं के दानों को जमीन पर, जहाँ भी भगवान गणेश की आपकी मूर्ति है वहाँ नीचे रखना है। उनके पास में ही गेहूं के कुछ दानों को रखने के बाद आपको उस दीपक को उनके ऊपर रखना है, गेहूं के दानों के ऊपर उस आटे के गोल बत्ती के दीपक को रख दीजिए दोस्तों। और उसके बाद आपको एक नाम लेना है, भगवान का एक नाम है जो स्मरण करते हुए आपको उस दीपक को प्रज्वलित करना है। वह नाम है मयूर ध्वज। जी हाँ दोस्तों, मयूर ध्वज के नाम से इस दीपक को आपको प्रज्वलित करना है। और जो भी व्यक्ति आपके घर में परेशान है, जो भी परेशानियां आपके घर की हैं, जीवन के कष्ट हैं, उनको भगवान को आपको कहना है, उनको सुनाना है और बस इतना ही करना है दोस्तों। आपको इस छोटे से उपाय को करने से यकीन माने कि आपके जीवन की सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। इस चतुर्थी के दिन इस छोटे से उपाय को अवश्य करें।
माँ पार्वती स्वयं आपके घर की रक्षा करेंगी, सारे जीवन के कष्टों को दूर करेंगी दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि छोटा सा उपाय आप सबको पसंद आया होगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और दूसरे उपाय की तरफ़ बढ़ते हैं और इसमें भी आपको लेना है सिर्फ़ दूर्वा और एक दीपक। हाँ दोस्तों, एक दीपक और दूर्वा, जो भी आपको घर पर ही उपाय करना है, आपको इस दीपक को लेकर कहीं भी नहीं जाना है कि आपके आसपास मंदिर नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको इस उपाय को घर पर ही करना है दोस्तों। आपको लेनी है कितनी दूर्वा? पाँच दूर्वा। पाँच दूर्वा ले लीजिएगा दोस्तों और इसी से हम इस उपाय, बहुत ही सरल सा, बहुत ही सिंपल सा उपाय है दोस्तों ये। सिर्फ़ आपको लेनी है पाँच दूर्वा और साथ ही साथ हमें जलाना है एक दीपक। बहुत ही आसान सा उपाय है और इस दीपक को जलाने के साथ आपको इन दूर्वा का प्रयोग करना है दोस्तों। कोई भी कर सकता है इस उपाय को, बड़ी ही आसानी से आप इस उपाय को करें दोस्तों। और आप भगवान गणेश को प्रसन्न कर सकते हैं। चतुर्थी के दिन जब आप इस उपाय को करते हैं तो यकीन माने कि जो भी आपके जीवन के कष्ट, जो भी परेशानियाँ, जो भी व्यक्ति आपके घर का कोई बीमार है तो उसके नाम से आप इस एक दीपक को ज़रूर जलाएँ दोस्तों। जलाना है आपको आज शाम के समय, चतुर्थी के दिन। तो देखिए क्या करना है इस उपाय में। आपको लेना है फिर से एक गोल बत्ती का दीपक, जैसा कि मैंने आपको पहले उपाय में बताया है। आपको लेना है एक गोल बत्ती का दीपक दोस्तों, और साथ ही साथ आपको लेनी है हरी दूर्वा। अगर आपको सफ़ेद दूर्वा मिल जाती है दोस्तों तो बहुत ही अच्छी बात है, जैसे कहते हैं सोने पर सुहागा। अगर सफ़ेद दूर्वा आपको मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं मिलती है तो आप हरी दूर्वा का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, आपको एक दीपक जलाना है भगवान गणेश के समर्पित अपने ही घर के मंदिर में, जहाँ भगवान की आपके पास मूर्ति प्रतिमा है, वहाँ पर आपको इस दीपक को प्रज्वलित करना है। गोल बत्ती का घी का दीपक जलाना है। शाम के समय आप इसे कभी भी कर सकते हैं। तो बस भगवान गणेश के समीप पहुँच जाइए अपने घर के मंदिर में और जलाना है वहाँ पर एक गोल बत्ती का दीपक। बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना है दोस्तों, बहुत थोड़ा सा घी डालकर कि आपका दीपक जो है कुछ देर जलता रहे। आपको एक गोल बत्ती का दीपक प्रज्वलित करना है और जो आपके पास में दूर्वा है, जो आपके पास में पाँच दूर्वा है दोस्तों, उन पाँच दूर्वाओं को आपको सर्वप्रथम भगवान गणेश को समर्पित करना है। और कहाँ समर्पित करना है वो दूर्वा? जो गणपति जी का एक दांत टूटा हुआ है उस स्थान पर भगवान गणेश को यह दूर्वा आपको समर्पित करनी है। उस दोस्तों, दीपक में बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना है, थोड़ी सी मात्रा में घी डालकर इस दीपक को प्रज्वलित कीजिए। भगवान के समक्ष बैठकर ध्यान कीजिए, अपनी परेशानियाँ हैं जो भी उनको आपको बताना है और अपना नाम गोत्र का स्मरण करना है। साथ ही दोस्तों, आप देखेंगे कि जब तक वह दीपक जल रहा है तब तक आपको उसी स्थान पर बैठकर भगवान का ध्यान करना है और कुछ समय के बाद जब वह दीपक बुझ जाता है, शांत हो जाता है, तो वह जो दूर्वा आपने भगवान गणेश को समर्पित किए दोस्तों, उस दूर्वा को वहाँ से आपको उठा लेना है और पंचमी तिथि यानी कि अगले दिन, अगले दिन से पंचमी तिथि से आपको वह व्यक्ति जो आपके घर में बहुत ज़्यादा बीमार है, परेशान है, टेंशन में रहता है, हर एक दिन एक दूर्वा आपको उस व्यक्ति को सुबह सुबह खिला देनी है। तो जैसे ही आप ये पांच दूर्वा एक एक दिन करके उसको खिलाना शुरू करते हैं दोस्तों, यकीन मानिए कि उसके, उसकी बीमारी, उसकी परेशानी धीरे धीरे करके समाप्त होने लग जाती है। भगवान गणेश के आशीर्वाद से उसके सारे कष्ट विघ्नहर्ता जो है वो हर लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने वीडियो के माध्यम से छोटे छोटे से उपाय आप सबके साथ शेयर किए हैं। पूज्य गुरु जी की कथा को सुनकर उम्मीद करती हूँ कि वीडियो की जानकारी आप सबके लिए लाभदायक होती होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब सभी को करना है। मिलेंगे अगले वीडियो में और अधिक जानकारी के साथ। तब तक के लिए श्री सवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। हर हर महादेव, जय महाकाल।